नमस्कार मैं मेगा इंदुस्तानी स्वागत करती हूँ आपका दनीउस लॉंचर पर दोस्तों कंदर अनौत ने तुमानो स्मृति रानी की जगह ले ली है अब जिस तरीके से आज राश्रुपती के अभिभाशन के धनिवाद प्रस्ताव पर चर्चा होनी थी और राहुल गांधी ने दमदार भाशन विया वो एक तीखी नोग जोग भी देखने को मिली है राहुल गांधी और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के बीच यानि नीता पक्ष और नीता प्रतिपक्ष लीडर ओफ ओपोजीशन राहुल गांदी ने क्या बढ़िया क्या बखुवी अपने पद की गरिमा का मान रखा और कितना बढ़िया उन्दा तरीके से भाशन बाजी की। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो पूरे के पूरे माहोल में पनौती लगाने का काम जिसने किया है वो है कंगना रनव। कंगना रनव। कितनी बुद्धी मती है ये बात किसी से छुपी नहीं है अपने आंकडे जो ये पेश करती है और जो उलट फुलट गलत सलत तत्य पेश क करती है जिसमें वो बताती है कि राइट विंग के कौन नेता है लेफ्ट विंग के कौन नेता है जिसे पता चलता है कि इनको इतिहास का कितना ही ग्यान है और एक बार फिर से ये संसन में बैठ कर राहूल गांधी के भाशान पर तिपड़ी करती हुए नजर आती है क्या कह पहले आपको बताती हूं, फिर बताती हूं कि इनकी स्मृतिरानी से तुलना क्यों की जा रही। यानि कंगना रनौत कह रही है कि देवी देवताओं का अपमान किया गया है। जो इनसान जो व्यक्ति फिल्म से तहलुकात रखता हो और उसका एक्सपिरिंस राजनीती में पहली मरतबा। उससे इस बात की उमीद करना कि वो संसद्य प्रक्रिया को समझे थोड़ा गलत हो जाएगा। कि टिपड़ी करने से बचना चाहिए कंगना रनौत को अगर किसी विशय पर ग्यान ना हो और उल्टा कंगना रनौत राहूल गांधी को ही कह रही है कि आप आप देवी देवताओं का अपमान कर और आप जिस तरीकी की बाते कर रहे हैं संसद में वो गलत है बताई और तो और हत्तव पार हो गई जब ये कंगना रनौत जो खुद स्टैंड़ अप कमेडियन जैसी लगती है इनकी भाशन इनकी तमाम बाते आपने सुनिया ने इसे इतनी जैलिसी इतनी खुंदस है किस बात की राहूल गांदी आज पहली बार विपक्ष प्रतिपक्ष के नेता बन कर गया ले लीडर ऑफ ओपोजीशन बरकर इतना दमदार बाते इन होने कई है पूरा का पूरा धागा खोलने का काम बीजेपी का किया है शायद यही क कंप्लेंस ही हाद फ्रॉम दे पी एम वस दा वेन राजा बेटा कम्स दे पी एम ड़संट स्टैंड अप टो ग्रीट है वह जो छोटी मोटी बाते हम उमीद कर सकते हूं उमीद भी क्या करेंगे इन से क्या बोलती है इनके बात का महत्व क्या है खेर अब सांसत बन गई है तो थोड़ा तबज्जो तो देना पड़ेगा पहले प्रत्याशी की तौर पर मुझे भी लगता था क्या इस पर वीडियो बनाना लेकिन अब सांसत बन गई है तो लोगों को तो समझाए कि आपने मंडी से किस शक्स को या मैं कहूं कि किन मोहत्तरमा को अपने चुना है ज तो तो थोड़ा बताईए कि मुद्दा क्या है और किस वज़ा से रहूल गांदी ये क्या रहे है और स्पीकर सहाब पर भी इंको नजर नी जाती है प्रदान मंत्री राहुल गांदी इनको वी जोड़ा जब रहुल गांदी से मिलते हैं तो बिलकुल स्ट्रेट पोजीशन में रहते हैं वही राहुल गांधी के इलावत जब ये प्रधानमंदीर नरेंद्र मोदी से उंबिर्ला मिलते हैं तो उनका जुकाव थोड़े से एकदम होते ने कि एकदम रिस्पेक्ट वाली चीज़ अब इस पर राहुल गांधी घेड़ते हैं उंबिर्ला को तो उंबिर्ला कहते हैं नहीं में इसे उमर दर्राज है इसलिए मैं जुक गया मैं तो पैर भी छूलेता और ना जाने परवरेश और हमारे यह सिखाया गया है वो सिखाया करके चारो रिलीजियन है चारो नहीं बाकी और भी रिलीजियन इसमें बुद्ध धर महावीर तमाम छे धार्मों का जिक्र किया है और बताया है कि यह कौन सी मुद्रा में है और क्या बताने का मदब पीस शांती बताते हैं यह सभी धर्म लेकिन वहां पर भी मुद्धा प्रधान मंत्री ने और तमाम बीजेपी के नेताओ ने कि किस तरीके से कह रहे हैं कि हिंदू इरोधी बाते कह रहे हैं यह देवी दव्धाओ का अपमान है तब राहुल गांधी ने जो एक सेंटेस का ना वन लाइनर कमाल इक्दम आग मचा दी राहुल गांधी ने कहा कि आरेसस और बीजेपी जो है वो तमाम हिंदू नहीं है यानि हिंदू का मतलब आरेसस और बीजेपी नहीं है बीजेपी आरेसस मतलब तमाम हिंदू नहीं है अगर हिंदू तवकी बात की जा रहे है तो इसको बीजेपी से जोड़कर क्यों देखा जाता है दोस्तो राहुल स्मृति रानी की रिप्लेसमेंट बूदिना उपनी पड़कों पढ़े जंता ने अपने आप इनए संस्थ में पहुंचा दिया और रिप्लेस कर दिया अब जिस तरीके से पहले स्मृति रानी हवा हवा या बाती करती थी जिसका कोई सरपैर नहीं होता था तो उसी तरीके से कंगना रनौद भी बिना सरपैर की बाते करती हैं खेर अच्रज नहीं है दोनों ही टीवी सीरियल दोनों ही फिल्म इंडस्ट्री से आती हैं यहाँ पर इन्हों ने अपना किसमत चमक गई जनता ने संसंद में बेच दिया तो संसंद में बैठ कर कुछ भी बाते ये लोग कर अब एक तस्वीर आपको दिखाती हूं हसी आएगी देकर यह कंगना रनौ जो इतनी बाती you बड़मोली बाते कर रिए कि स्टैंड अप कमेडियन है राहूल गांधी राहूल गांधी को यह नहीं आता राहूल गांधी अपमान करते हैं राहूल गांधी फिलाना करते हैं धिमकाना करते हैं इनका शकल देखिए महुआ मोहित्रा जब मनिपूर का जिक्र कर रही थी जब बता रही थी कि चुनावी प भी जरूरी होती है और अनुभव भी रखती है और यही कारण है दोस्तों कि महुवा मुहीरा को अनुभव भी जानकारी भी है लेकिन क्या आपको लगता है कि अनुभाव जानकारी पढ़ायल खा ही सब कुछ है। लेकिन दोस्तों सबसे जादा महत्वपूर्ण जो चीज होती है वह होता है प्रेजेंस ओफ माइंड आप उपने दिमाग का कितना उप्योग करते हैं। एक कोई लेमेन, सधारन सब एक्तियों को आप संसद में बिठा देंगे। हो सकता है उसको बहुत सारी चीज़े समझ ना है। एक कुछ तो उसको समझ आएगा ना। उसको राहूल गांधी जोकर तो नहीं लगेंगे। मतलब जो नेता प्रतिपक्ष नीट की बाते कर रहा है, गनीवीर की बाते कर रहा है, सुक शांति की बाते कर रہा है, उसे स्टैंड प कमेडियन बता रहे है कंगना रणोत बताईए। इन जैसे सांसदों को इन जैसे प्रत्याशियों को सांसद के तौर पर आम लोग चुनते हैं। अगर मेज पर तस्वीर रख दी गई तो वहीं बात हो गई ना कि किसी ने कुछ कह दिया तो आप उस पर गए कि क्या शब्द का प्रयोग किया उसके पीछर पीछे की नहीं इंटेंशन पर आप गईने या दूसरा उधारन देदू कि टीचर ने आपको डाट दिया तो बस आ मैं पर आपको कौन वज़ेदार लगता है स्मृती रहिए या कागना रनौत के रूप में रिप्लेस्मेंट बिलचुका है प्लेफिरानी को क्या होटा है यह तो देखने वाली बात होगी लेकिन ँगे कंगना रनौत है कुछ ना कुछ बखान देते हुए नज़र आ रही है, इससे पहले एटी-म-सी को लेकर ममताव एनरजी पर भी निशाना सात्यू नज़र आई थी और अब ये राहूल गांदी को जोकर कह रही है क्या रहा है आपकी पूरी खबर पर कॉइंट सेक्शन के जरी मुझे तक पहुचाएए पिलहाल मुझे दीजिये जाजब मिलते हैं आप से ऐसे ही वीडियो के साथ धन्यवाद